संसार को प्रलय की तरफ ले जाने का एक बड़ा माध्यम है। आज जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं वो चल क्यों रहे हैं? क्योंकि कोई पूछने वाला नहीं कि तुम कैसे हो। वो जो अकेलापन है वो डेटिंग जैसी व्यवस्थाओं को जन्म दे रहा है। ऐसा लगता है कि मानो डेटिंग का शौक है और डेटिंग एक अपने आप में फैशन बनता जा रहा है। जरा विचार करके देखो, पति और पत्नी दोनों एक ही जैसे जीवन को जीने के लिए बाध्य क्यों हो जाते हैं? डेटिंग जो है, डेटिंग एक ऐसा अंधविश्वास है, डेटिंग एक ऐसा धरातल है, डेटिंग एक ऐसा बहाव है, डेटिंग एक ऐसी, तुमने वो सीढ़ी चढ़ते देखा है? कभी साइकिल को ऊंचाई पर चढ़ते हुए देखा है? साइकिल ऊंचाई पर चढ़ती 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 जाती है, लेकिन जब बिल्कुल नीचे गिर रही होती है तो स्पीड भी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन वो साइकिल धरातल पर जा रही है। एक समय मेहनत लग रही है पर ऊंचाई पर जा रही है, दूसरी समय धरातल पर जा रही है। डेटिंग का जो ये प्रचलन है, इसमें जिस आनंद की अनुभूति के आधार पर लोग भाग रहे हैं, इसके पीछे का कारण मालूम क्या है? इसके पीछे का कारण है अकेलापन। इसके पीछे का कारण है एक दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं होना। इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है सामाजिक संस्कृति से अलग थलग रहना। पहले लोग एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहते थे, एक दूसरे के साथ बातचीत करते थे। वो जो अलोननेस है ना, वो जो अकेलापन है, वही डेटिंग जैसी किसी भी व्यवस्था को जन्म देती। आज जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं वो चल क्यों रहे हैं? क्योंकि कोई पूछने वाला नहीं कि तुम कैसे हो। वो जो अकेलापन है वो डेटिंग जैसी व्यवस्थाओं को जन्म दे रहा है। और आज मॉडर्न पद्धति बनती जा रही है। ऐसा लगता है कि मानो डेटिंग का शौक है और डेटिंग एक अपने आप में फैशन बनता जा रहा है। आपको एक बात कहूं, ये संसार को प्रलय की तरफ ले जाने का एक बड़ा माध्यम है। कारण बताऊं आपको, जब आप किसी भी मोबाइल को चार्ज करते हो कहीं से प्लग लगा के, तो आप उसकी एनर्जी उस मोबाइल में ले लेते हो। लोगों को, अच्छे खासे इंजीनियर्स को बोलते हुए सुना गया कि भैया मोबाइल को आप ना बहुत गाड़ी वाले चार्जर से, गाड़ी में अथवा जनरेटर जब चल रहा हो, अथवा जो आपका वो एक अलग से एक पोर्टेबल चार्जर लोग रखते हैं, क्या बोलते हैं उसको, बैंक, क्या आप चार्जर बैंक जो भी बोलते हैं, वो इन चीजों से ज्यादा चार्ज मत करो, अन्यथा मोबाइल की बैटरी खराब हो जाएगी। कारण क्या है? सब जगह तो इलेक्ट्रिक है ना।
घर के चार्जर पे लगाकर मोबाइल चार्ज करो तो उसकी लाइफ ज़्यादा चलेगी, और जनरेटर पर, गाड़ी में अथवा पोर्टेबल चार्जर्स इत्यादि से चार्ज करो तो उसकी लाइफ कम हो जाएगी। कारण क्या है? कहते हैं उसके वॉट्स में फ़र्क है, उसके एक दूसरे की कनेक्टिविटी में फ़र्क है, वो कितने मेगावाट डिस्चार्ज करता है, कितने प्रोड्यूस करता है, सबकी अलग अलग फ्रिक्वेंसी है। बिल्कुल उसी आधार पर जरा सी चार्जिंग पर अगर इतना कुछ हो सकता है तो जरा सोच कर देखो, जब तुम कोई डेटिंग पर जाते हो, किसी किसी के संसर्ग बनाते हो, तो आपके जीवन में कितनी सारी चीजें आपस में मिक्स मैच हो जाती होंगी। जरा विचार करके देखो, पति और पत्नी दोनों एक ही जैसे जीवन को जीने के लिए बाध्य क्यों हो जाते हैं? दोनों का भाग्य और भविष्य एक जैसा क्यों चलने लग जाता है? कारण कुछ तो होता होगा। आग की तरफ घूमकर केवल नहीं, ये तो हिंदू केवल करते हैं, बाकी लोग भी तो ऐसे ही हैं। एक जैसा जीवन व्यतीत होने के लिए मजबूर हो क्यों जाते हैं और एक जैसा भविष्य कैसे बन जाता है? कारण पता है? वही डेटिंग की पद्धति। जब संसर्ग करता है एक पुरुष और एक स्त्री, तो उसके आपस के जो ऊर्जा है, जो एनर्जी है, जो पावर है, जो क्षमता है, जो भाग्य है, जो प्रारब्ध है, जो किस्मत है, वो सब आदान प्रदान हो रहा होता है एक दूसरे के साथ। शरीर का जननेंद्रिय बोलते हैं इसको, जन्म की प्रमुख इंद्रिय का नाम जननेंद्रिय है। जब आप संसर्ग करते हो तो आप यकीन मानना, आप अपनी एनर्जी, अपनी ऊर्जा, अपनी भाग्य, अपनी ग्रोथ, अपनी सब चीजें नष्ट कर रहे होते हो। आप कोई भी व्यक्ति कभी पा नहीं सकते, बहुत अतिशय चरित्रहीन व्यक्ति कभी सफलतापूर्ण उन्नति प्राप्त कर सकता नहीं। एक से एक काबिल लोगों को मैंने चरित्रहीन होने की वजह से केवल नीचे गिरते देखा है। रावण को भूल मत जाना, सब कुछ था उसके पास, कुछ कमी नहीं थी, राम से सब चीजों में ज्यादा था वो। क्या क्या नहीं था उसके पास? चारों वेद लेकर के ब्रह्मा जी स्वयं उसे पढ़ाने आया करते थे। हाँ, काम वाली बाई की जगह पर इंद्र लगे थे, देवताओं के राजा उसके झाड़ू पोछा करने आते थे। काल यानी मृत्यु उसकी पाठी में बंधा था, ग्रह नक्षत्र उसके सोचने पर और विचार करने पर चलते थे, क्या होना चाहिए आज, वैसा ग्रह नक्षत्र बना देता था वो। इतना पराक्रमी, इतना सूरवीर, इतना बड़ा विद्वान कैसे हताहत हुआ, कैसे मारा गया, कैसे उस पर विजय प्राप्त हुई मालूम? और वो हारा क्यों? वो हारा केवल और केवल चरित्रहीनता की वजह से। चरित्र जिसका साथ नहीं है, जिसका पवित्र चरित्र नहीं है, उसके जीवन में कुछ हो सकता नहीं। ये डेटिंग तुम्हें चरित्रहीन बना देती है, तुम्हारे चरित्र से तुमको गिरा देती है। अच्छी चीज नहीं।
मैं वास्तविकता में कहूं, अकेलापन डेफिनेटली बहुत तकलीफ दे है, पर इसमें क्या करें, इसमें और बहुत सारे साधन हैं। आप डांस कीजिए, आप एक्सरसाइज कीजिए, अपने आप को बांध कर रखिए। वही समय तो है जो तुम्हारे रूप को, तुम्हारी सौंदर्यता को और बढ़ा देगा और बेहतर कर देगा। इस वेग को, इस खिंचाव को, इस बहाव को रोक कर रखो। तुमसे ज्यादा सुंदर विश्व में कोई होगा नहीं। विश्व सुंदरी और विश्व सुंदरा कोई दूसरा नहीं, तुम होगे।